नमस्ते दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपका अपने YouTube channel DSKP news में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने Instagram का अकाउंट Permanently कैसे डिलीट कर सकते हैं बिल्कुल सिंपल तरीके से। दोस्तों, अगर आप अपने Instagram account को डिलीट करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप अपने Instagram ऐप को प्ले स्टोर में इस तरह से सर्च कीजिएगा। अगर आपने अभी तक अपने Instagram ऐप को अपडेट नहीं किया है तो सबसे पहले आप अपने आप को अपडेट कर लीजिए। यहाँ पर हमने किया हुआ है। इसके बाद अपने Instagram ऐप को ओपन करेंगे। तो ओपन करने के बाद दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। दोस्तों, अगर आपने बहुत सारे अकाउंट बनाए हैं या फिर एक ही अकाउंट बनाए हैं तो कोई दिक्कत नहीं। जिस भी अकाउंट को आप डिलीट करना चाहते हैं तो उस अकाउंट के लोगों के आइकन पर आइकन पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। जैसा दोस्तों मुझे इस मुझे इस अकाउंट को डिलीट करना है, जो कि मैं यहाँ पर फेक अकाउंट बनाया है, आपके जानकारी के लिए देना है। तो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर थ्री लाइनों पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर साइड पे दिख रही होंगी, यहाँ पर थ्री लाइनों पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सबसे नंबर वन पर लिखा हुआ अकाउंट्स सेंटर, अकाउंट सेंटर पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे आना है। यहाँ पर कुछ लिखा हुआ अकाउंट सेटिंग, अकाउंट सेटिंग यहाँ पर नंबर एक पर लिखा हुआ पासवर्ड एंड सिक्योरिटी, दूसरे नंबर पर लिखा हुआ है पर्सनल डिटेल्स। दोस्तों आपको यहाँ पर पर्सनल डिटेल्स पर क्लिक करना है। जैसा कि दोस्तों मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया तो यहाँ पर कुछ आपकी पर्सनल डिटेल इस तरह से देखने को मिल जाएंगी। और दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है, आप नीचे देखेंगे अकाउंट ऑनरशिप एंड कंट्रोल, इस पर आपको दोस्तों क्लिक कर देना है। अकाउंट ऑनरशिप एंड कंट्रोल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन फिर देखने को मिलेंगे। तो आपको यहाँ पर मेमोराई मेमोरियलाइजेशन देखने को मिलेगा, डीएक्टिवेशन और डिलीटेशन यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो हम डीएक्टिवेशन और डिलीटेशन पर क्लिक करेंगे। इसके जैसा कि दोस्तों हमने हम क्लिक कर दिया तो यहाँ पर आपके जितने सारे अकाउंट होंगे वो सारे के सारे आ जाएंगे। तो जैसा कि दोस्तों मुझे इस अकाउंट को डिलीट करना है तो यहाँ पर जिस भी अकाउंट को आप डिलीट करना चाहे उस पर क्लिक कर लेना, या एक है तो एक ही आएगा, उस पर आपको इस तरह से क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर फिर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, डीएक्टिवेटिंग और डिलीटिंग योर Instagram account. तो यहाँ पर दोस्तों सेकेंड नंबर पर फिर से क्लिक करना है, deleting your account is permanent. पहला ऑप्शन है deactivating your account is temporary. तो यहाँ पर दोस्तों हमको परमानेंट डिलीट करना है, तो यहाँ पर हम दूसरे वाले ऑप्शन पर सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद हम कंटिन्यू कर देंगे। कंटिन्यू करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे रीजन पूछ रहा है कि why are you deleting your Instagram account, आप अपना Instagram account क्यों डिलीट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे रीजन हैं, अगर आपको कोई रीज़न नहीं मालूम है तो आप कोई सा भी रीज़न यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे मैं यहाँ पर कोई सा भी रीज़न क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर दोस्तों मैं क्लिक करता हूँ कि क्रिएटेड अ सेकेंड अकाउंट। यहाँ पर मैंने क्लिक कर लिया कि मैं इनको बता रहा हूँ कि मैंने अपना कोई दूसरा अकाउंट सेलेक्ट कर लिया। तो यहाँ पर उसको सेलेक्ट करने के बाद फिर से कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। और दोस्तों यहाँ पर दिया गया है कि you are starting the related process for Anjali, ये जो आपका Instagram का नाम है, make sure you are deleting your duplicate account in order to avoid deleting the account you would like to keep. यहाँ पर आपको कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू करने के बाद दोस्तों अब आता है मेन प्रोसेस, जहाँ से आपका Instagram account delete हो जाएगा Permanently. आपको यहाँ पर Instagram account का पासवर्ड डाल देना है। अगर आप पासवर्ड भूल गए तो यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करके अपना पासवर्ड निकाल सकते हैं। आपके पास एक ओटीपी आएगी, ओटीपी डाल देना। उसके बाद आपको सारा प्रोसेस कर लेना है, पासवर्ड डाल देना है, फिर कंटिन्यू कर देना है। तो आपका अकाउंट यहाँ से हमेशा के लिए परमानेंट डिलीट हो जाएगा। तो दोस्तों मुझे मेरा पासवर्ड नहीं याद है, नहीं मैं आपको डाल के डिलीट कर देता। तो I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।